नगमा एक भारतीय फिल्म अभिनेत्री हैं। नगमा हिंदी फिल्मों के अलावा तेलुगू, तमिल, कन्नड़, मलयालम, बंगाली, भोजपुरी, पंजाबी और अब मराठी जैसी भारतीय भाषाओं में विस्तृत रूप से काम करने के लिए उल्लेखनीय रही हैं। पृष्ठभूमि। नगमा का जन्म 25 दिसंबर 1974 को मुंबई में हुआ था। उनके पिता स्वर्गीय श्री अरविंद प्रतापसिंह मोरारजी टेक्सटाइल जगत के धुरंधर थे। उनकी माँ का नाम सीमा सदाना है। पासपोर्ट के अनुसार नगमा का असली नाम नंदिता है। करियर। नगमा ने अपने करियर की शुरुआत सलमान खान के साथ फिल्म बागी से की थी। यह फिल्म उस दौरान बहुत हिट हुई थी। करिश्मा कपूर के संग उन्नीस सौ चौरानवे की सुहाग की प्रमुख नायिकाओं में वे भी थीं, जिसमें अक्षय कुमार और अजय देवगन ने काम किया था। इस आरंभिक सफलता के बावजूद अपनी सहेली दिव्य भारती के कहने पर वे तेलुगू और तमिल फिल्मों में काम करने के लिए दक्षिण भारत चली गईं। वे दक्षिण में एक बड़ी स्टार बन गईं और 1990 दशक के अधिकांश समय में कम से कम उन्नीस सौ सत्तानवे तक चोटी पर बनी रहीं और कथित तौर पर तमिलनाडु में प्रशंसकों ने उनको एक मंदिर समर्पित किया। तेलुगु में उनकी प्रमुख हिट फिल्मों में शामिल हैं उन्नीस सौ तिरानवे की चिरंजीवी के साथ घराना मोगुडू, अक्किनेनी नागार्जुन के साथ अल्लरी अल्लुडू और एन टी रामराव और मोहन बाबू के साथ मेजर चंद्रकांत। उनकी मुख्य तमिल हिट फिल्में थीं उन्नीस सौ पंचानवे में सुपरस्टार रजनीकांत के साथ बादशाह और उन्नीस सौ चौरानवे में प्रभु देवा के साथ कादलन। इस दौर में उनका ज्यादातर प्रदर्शन ग्लैमर उन्मुख रहा। बहरहाल वह अब भोजपुरी सिनेमा की नायिका हैं। उन्हें वहां के दर्शक भोजपुरी की माधुरी दीक्षित मानते हैं। वे विशेष रूप से बिग बॉस रियलिटी शो में भाग लेने वाले रवि किशन के साथ सफल रही हैं, जिनके साथ वास्तविक जीवन में उनका रूमानी रिश्ता भी जोड़ा गया। नगमा ने 2005 भोजपुरी फिल्म पुरस्कारों में दूल्हा मिलाल दिलदार में अपने प्रदर्शन के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता। 2006 की फिल्म गंगा में उन्होंने अमिताभ बच्चन और हेमा मालिनी के साथ गंगा के रूप में अभिनय किया। जब उनसे पूछा गया कि वे क्यों भोजपुरी फिल्मों में स्थानांतरित हुई हैं, तो उन्होंने कहा कि मैं अलग-अलग भाषाओं में फिल्में करना चाहती हूँ। मैंने पहले ही दस भाषाओं की फिल्मों में काम किया है।
मेरी पहली भोजपुरी फिल्म पंडित जी बतायना ब्याह कब होली जबरदस्त हिट साबित हुई थी। उसके बाद कई प्रस्ताव मिले और वे इतने अच्छे थे कि उन्हें नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता था। जब अप्रैल 2007 में द हिंदू अखबार द्वारा दिल्ली में साक्षात्कार लिया गया, तब उन्होंने यह भी संकेत दिया है कि भोजपुरी फिल्मों पर ध्यान केंद्रित करने के फैसले का एक और महत्वपूर्ण कारण अपने राजनैतिक प्रचार में मदद देने के लिए था। 2006 में उन्होंने राज बब्बर के साथ एक जिंद एक जान के जरिए पंजाबी फिल्मों में शुरुआत की। सितंबर 2006 में मिड डे के एक साक्षात्कार में अपने करियर की चर्चा के दौरान नगमा को यह कहते हुए उद्धृत किया गया, मैंने नौ भाषाएँ सीखी हैं, इसलिए मैं सभी भाषाओं की फिल्मों में काम करना चाहती हूँ। जहाँ तक हिंदी फिल्मों का मामला है, मैं एक बहुत बड़ी ऐतिहासिक रोमांचक फिल्म के लिए अनुबंध पर हस्ताक्षर करने की प्रक्रिया में हूँ। मुझे ठोस किस्म की भूमिकाएँ करने का मौका मिल रहा है, इसलिए मैं संतुष्ट हूँ। मार्च 2007 में अपनी वर्तमान कई भोजपुरी फिल्मों को पूरा करने की प्रतिबद्धता के बारे में टिप्पणी करते हुए उन्होंने अपनी मौजूदा परियोजनाओं को पूरा करने के बाद हिंदी फिल्मों में लौटने की दिशा में अपना ध्यान केंद्रित करने का इरादा व्यक्त किया। राजनीति करियर। भारतीय कांग्रेस पार्टी की एक मुखर समर्थक 2007 में आंध्र प्रदेश राज्यसभा सीट के लिए नगमा की सिफारिश की गई थी। अप्रैल 2004 के चुनाव के दौरान वे आंध्र प्रदेश में कांग्रेस पार्टी की एक प्रमुख स्टार प्रचारक थीं। उन्होंने केवल औपचारिक रूप से उसी महीने हैदराबाद में कांग्रेस पार्टी की धर्मनिरपेक्षता और गरीब तथा कमजोर वर्गों के कल्याण के प्रति प्रतिबद्धता को पार्टी में शामिल होने का कारण बताते हुए सदस्यता ग्रहण की थी।